हमारे साथ इस समय बातचीत करने के लिए जुड़ चुके हैं भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव दुष्यंत गौतम। दुष्यंत जी, सबसे पहले आज तक से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दुष्यंत जी, यहाँ जम्मू कश्मीर में अब विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। अगर हम यहाँ बात करें राजनीतिक पार्टियों की तो नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के बीच में प्री पोल गठबंधन जो है वो हो रहा है, उसकी घोषणा हो चुकी है। कैसे देखते हैं आप इसे?
कैसा गठबंधन है ये तो लोग आपस में यहाँ लड़ा करते थे। आज राजनीतिक लोलुपता और राजनीतिक स्वार्थ के कारण कश्मीर, जम्मू कश्मीर की जनता को गुमराह करना और उनको जो उनको लाभ पहुंचाने था वो पहुंचाने के बजाय अपना लाभ का रास्ता ढूंढना, ऐसे हालातों को पूरी जम्मू कश्मीर की जनता जानती है। मुझे लगता है स्वार्थपूर्ण अलायंस है और जम्मू कश्मीर की जनता को कुछ नहीं मिलने वाला है। भारतीय जनता पार्टी ने जिस प्रकार से धारा 370 हटाने के बाद में जम्मू कश्मीर का विकास किया है, जहाँ जहाँ दलितों को आरक्षण नहीं मिलता वहाँ आरक्षण मिलना शुरू हुआ है। जो बच्चों के हाथ में पत्थर हुआ करते थे आज उनके हाथ में लैपटॉप है। आज टूरिज्म लगातार बढ़ रहा है और जहाँ पर लाल चौक पर झंडा फहराने के लिए हजारों पुलिस वाले लगते थे, लेकिन आज लाखों की संख्या में जन-, जनता खड़ी होती है वहाँ पर। तो मुझे तो बदलता हुआ कश्मीर है और कश्मीर अपना विकास का रास्ता ढूंढ चुका है और भारतीय जनता पार्टी को पूर्ण बहुमत मिलने वाला है।
दुष्यंत जी, मुझे एक चीज़ बताइए कि आपकी पार्टी की जो उम्मीदवारों की जो पहली सूची है वो कब तक आ जाएगी?
ये पार्लियामेंट्री बोर्ड बैठेगा, वो डिसाइड करेगा और मुझे लगता है मैं सभी गए हुए हैं, आज गए हुए हैं सभी, डिसाइड करके जो भी आएगी आपके सामने आएगी।
क्या उम्मीदें हैं कि भारतीय जनता पार्टी कितने सीटों को पार कर पाएगी?
सरकार हमारी बनेगी,
अच्छा, तो आप क्या कह रहे हैं कि अपने बलबूते बीजेपी को बहुमत मिलने जा रहा है?
भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री होगा ये आप मान के चलिएगा, और बहुमत होगा तो तभी बनेगा।
दुष्यंत जी, एक और विषय है, चूंकि आप दिल्ली से आते हैं, दिल्ली की राजनीति में आप काफ़ी समय से सक्रिय हैं। मनीष सिसोदिया जी को बेल मिल चुकी है, अब अरविंद केजरीवाल की जो बेल है, जो उनकी जो जमानत की अर्जी है वो माननीय उच्चतम न्यायालय के सामने है। आम आदमी पार्टी कह रही है कि जो बीजेपी ने उन पर आरोप लगाए वो एक एक करके जो झूठे साबित हो रहे हैं और मनीष सिसोदिया को बेल मिल गई है, अब अरविंद केजरीवाल को भी बेल मिलने जा रही है, क्या कहेंगे आप?
पूरे देश की जनता को और मीडिया वालों को समझना चाहिए, बेल जमानत होती है, बरी नहीं होते हैं। जमानत किसी भी कारण से मिल सकती है, लेकिन जो केस उन पे बने हुए हैं वो केस यथावत है, सजा होगी, सजाएं याफ्ता ही कहलाएंगे वो। जो गुनाह उन्होंने किया है, एक बच्चे के हाथ के अंदर एक बोतल के साथ एक बोतल फ्री देने का काम किया है। जिस समय पूरी दिल्ली कोरोना से त्राही त्राही मचा रहे थे, उस समय माशाअल्लाह शीश महल बना रहे थे और उस समय ऑक्सीजन की आवश्यकता थी, वहाँ आप जिस प्रकार से दिल्ली का रेवेन्यू घटाने का आप षड्यंत्र रच रहे थे, और मुझे लगता है एक बहुत बड़ा पाप किया है उन्होंने, जो संस्कृति हमारी संस्कार है उस पर कुठारघात किया है। आपने देखा होगा कि हर, हम आज़ादी के बाद से लगातार देख रहे हैं, गुरु पर्व हो, दिवाली हो, होली हो, बड़े बड़े त्योहारों पे छुट्टी हुआ करती थी, ठेके बंद हुआ करते थे। इन्होंने सब जगह ठेके खोलने का काम किया है। उम्र 25 साल से घटा के 21 साल करने का काम किया है। हर मंदिर और गुरुद्वारे के बाहर, स्कूल के बाहर ठेके खोलने का काम किया है। इसका ये पाप बहुत बड़ा पाप है, ये राष्ट्रीय विरोधी की श्रेणी में आता है। तो मुझे लगता है जमानत वमानत का कोई मसला आ, होता है, कई बार को भाई काफ़ी दिन हो गए हैं तो जमानत मिलना कोई बरी होना नहीं होता है, लेकिन ये नौटंकी बाज है, नौटंकी कर कर आए हैं और नौटंकी से ही सरकारों को चला रहे हैं। कोई भी घटना हो, दिल्ली को पानी चाहिए होता है, दिल्ली को पर्यावरण चाहिए होता है, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं सिर्फ इतनी, इसके अलावा कुछ नहीं करते।
अगले वर्ष दिल्ली में भी विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी की क्या रणनीति होने जा रही है? क्योंकि काफ़ी समय से बीजेपी दिल्ली जो राष्ट्रीय राजधानी जो टेरिटरी है एनसीटी, उसकी सत्ता से काफ़ी समय से दूर है। जब आलू प्याज के मुद्दे पर आपकी सरकार गिरी थी तब चुनावों में आपकी हार हुई थी, तब से और अब तक जब सुषमा स्वराज जी मुख्यमंत्री बनी थी अल्पकाल के लिए, तब से और अब तक आपकी आप सरकार से दूर हैं दिल्ली में, तो क्या कारण रहे और आने वाले समय में आपको क्या उम्मीद है?
कोई कारण नहीं था, सरकमस्टांसेस ऐसे थे कि कांग्रेस ने शासन किया, उनसे लोग दुखी थे, विकल्प के विकल्प के रूप में ये लोग आए थे, यही कारण तो, और कोई ज़्यादा बड़ा कारण नहीं था।
अभी क्या बीजेपी की वापसी हो पाई?
लेकिन आपने जो रणनीति की बात की है तो रणनीतियाँ बताई नहीं जाती, करी जाती हैं।
तो क्या होगा दिल्ली में, क्या होगा आने वाले समय में?
दिल्ली में अच्छा होगा, भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाएगी, डबल इंजन की सरकार करी, मोदी के प्रति विश्वास व्यक्त किया, सातों के सातों सीटें जीत के आए, ऐसे ही विधानसभा जीत कर आएंगे।
बताया जाता है कि दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी के पास मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं, कोई बड़ा चेहरा नहीं है कि जो केजरीवाल को टक्कर दे सके, तो क्या आने वाले समय में कोई चेहरा उभर के आ सकता है?
कोई कैदी को लेके आए, जो आदमी जेल में बैठा है उसकी टक्कर का कौन सा आदमी लेके आए, जो उससे ज़्यादा भ्रष्टाचार करे वो आदमी लेके आए। भारतीय जनता पार्टी चरित्रवान कार्यकर्ताओं को खड़ा करती है और चरित्रवान कार्यकर्ताओं का निर्माण प्रक्रिया लगातार चलती है और इसमें जिसको भी बैठेंगे वो मेरे ख्याल इन लुटेरों से ज़्यादा अच्छा शासन करेगा।
एक आखिरी सवाल, जो लेटरल एंट्री का जो मुद्दा था अभी, उस पर सरकार ने अपना जो फैसला है वो वापस ले लिया है, लेकिन विपक्ष कह रहा है कि उनके दबाव के कारण सरकार ने फैसला वापस लिया।
देखिए, विपक्ष को जानना चाहिए, लेटर एंट्री के माध्यम से उन्होंने अपने शासन में बहुत बार किया है ऐसा, लगातार आ, लोगों को वैकेंसी बना के दी करी है उन्होंने। लेकिन प्रधानमंत्री की दूरदृष्टि है, जब उनको ध्यान में आता है अरे इसमें तो दलित और पिछड़े रह गए, तो उन्होंने कहा गलत हो रहा है, इसको वापसी लेके हम दोबारा इसको पुनः करेंगे इसको।
जो जातीय जनगणना की मांग उठ रही है बार बार, खासतौर पर विपक्ष की तरफ से, आपका क्या स्टैंड है उस पर भारतीय जनता पार्टी का?
देखिए, हमारे महापुरुषों ने, संत रविदास जी ने भी कहा था, ऐसा चाहूँ राज में मिले सभी को अन्न, छोटे बड़े संग बसे रविदास रहे प्रसन्न। गुरु नानक जी ने, कबीर जी ने, बड़े बड़े सभी महापुरुषों ने जातिविहीन समाज की कल्पना की है।
कि अंग्रेजों ने शासन जो किया था, फूट डालो शासन राज करो उसमें किया था, उसको मुख्य कारण जाति था। इंदिरा गांधी ने भी कहा जाति नहीं होनी चाहिए, जवाहरलाल नेहरू ने जाति किया। लेकिन फिलहाल जो विपक्ष है वो विपक्ष देश को टुकड़ों टुकड़ों में अंग्रेजी नीति पे बांटना चाहता है, तोड़ना चाहता है, इसलिए वो ऐसी नीति चल रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि ऐसे लोग एक बार को थोड़ा कामयाब जरूर हो जाते हैं, लेकिन देश की जनता माफ़ करने वाली नहीं है।
बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तो ये थे दुष्यंत गौतम, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव, और साफ तौर पर इन्होंने कहा कि जहां तक जम्मू कश्मीर की बात है तो जम्मू कश्मीर में बीजेपी को बहुत समर्थन मिलने जा रहा है और उन्होंने दावा किया कि बीजेपी अपने बलबूते यहां सरकार बनाएगी। दूसरी तरफ इन्होंने कहा कि दिल्ली में आने वाले समय में बीजेपी जो है रिवाइव करेगी और जो विधानसभा चुनाव दिल्ली में होंगे वहां पर भी बीजेपी की विजय होगी, ऐसा इनका दावा है। वीडियो जर्नलिस्ट नीरज कुमार के साथ में सुनील भट्ट, जम्मू आज तक।